आज हम जानेंगे स्वास्थे, त्वच्चा और इम्यूनिटी पर गिलोई के लाव के बारे में। गिलोई का उप्योग सैक्डो वर्षों से कई स्वास्थे लावों के लिए किया जाता है। गिलोई एक प्रभावी इम्यूनिटी बूस्टर के रूप में कारे करता है। और इसका उप्योग बिमारियों के इलाज के लिए भी किया जा सकता है। गिलोई का इस्तिमाल हम कैसे करते हैं। गिलोई का सेवन पाउडर, जूस या क्यापसूल के रूप में किया जाता है। इसकी जड़ और पत्तियों को एक साथ पानी के बराबर भाग में पीस कर और उन्हें च्छान कर इसका सेवन करते हैं। गिलोई के बारा स्वास्थे लाव। इम्यूनिटी बूस्टर गिलोई आवशक पोशक तत्व प्रदान करके हमारी इम्यूनिटी में सुधार और समर्थन करने और हमारी याददाश्थ को बढ़ाने में मदद करता है। सासों के संक्रमण में सहायक, आस्थमा, ब्रॉंकाइटिस और पुरानी खासी जैसी सामान्य बिमारियों में गिलोई बहुत कारगर है। शरीर को डीटॉक्स करना। गिलोई एक बहतरीन औरग्यानिक डीटॉक्सिफाय के रूप में काम करता है, जो हमारी तवच्चा की चमक को बढ़ाने के लिए जाना जाता है। पौधे का तेल तवच्चा के प्रभावित शेत्रों पर लगाना बेहत लापकारी है। लीवर की कार्य प्रणाली को बढ़ावा। गिलोई आपके लीवर से टॉक्सिंस को निकालता है और ये फैटी लीवर की स्थिती के इलाज में भी प्रभावी है। डाइजेशन में मददकार। गिलोई मजबूत पाचन के निर्माण में भी काम करता है। ये हमें भूक ना लगना, पेट में दर्द, अत्यादेक प्यास और उल्टी जैसी स्थितियों को रोकने में मदद करता है। गिलोई का उप्योग त्वचा के लोशन बनाने के लिए भी किया जाता है। जो प्रभावी रूप से त्वचा को कोमल बनाये रखता है और त्वचा रोगों जैसे जुरियों, महीन रेखाओं, काले धब्बे और मोहासों में सहायक है। बुखार को नियंतरित करना गिलोई का उप्योग तेज बुखार को नियंतरित करने के लिए किया जाता है और ये शरीर के तापमान को कम करने में मदद करता है। यौन उपचार में सहायता गिलोई नपुन सकता और शीक्र पतन जैसे विभिन यौन स्वास्ते समस्याओं में प्रभावी रूप से मदद करने के लिए जाना जाता है दृष्टी में सुधार गिलोई का इस्तिमाल आखों की रौष्णी बढ़ाने के लिए भी किया जाता है पत्तियों या पाउडर को पहले उबाल कर उन्हें हमारी आखों पर लगाकर ठंडा किया जाता है डेंगू बुखार का इलाज गिलोई डेंगू बुखार से प्रभावित लोगों में प्लेटलेट्स को बहतर बनाने में और शीक्र स्वस्थ होने में मदद करता है प्लेटलेट काउंट बढ़ाने के लिए गिलोई के रस को उबाल कर उसमें तुलसी के कुछ पत्ते डालने चाहिए हे फीवर गिलोई के कसेले गुड बहती नाक, अत्यदेख छीक और आखों से पानी को रोकने में मदद करते हैं बहतर परिणाम के लिए आधा चम्मत चूर्ण लें और इसे शहद के साथ मिलाकर खाली पेट सेवन करें कुरोना वाइरस इम्यूनिटी क्षमता में व्रधी कुरोना वाइरस जैसी वाइरल बेमारियों का सामना करने में उप्योगी हो सकती है क्योंकि इसका कोई इलाज नहीं है गिलोई का रस दिन में दो बार चार से छे सपता तक लेने की सलहा दी जाती है ये सभी कारण गिलोई को एक चमतकारी जड़ी बूटी बनाती है जिसका उप्योग कई उद्देशियों के लिए किया जा सकता है गिलोई को अपने आहार में शामिल करने से हमें लंबे समय तक मदद मिल सकती है अधिक जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये गए लिंक पर क्लिक करें